झुकना पड़ेगा। वो देखिए दूसरा मिसाइल का बराज आ रहा है, एक के बाद एक, तीन चार पांच मिसाइल्स सारी की सारी न्यूट्रलाइज की जा रही है।
ఇజ్రాయెల్ పాలస్తీనా మధ్య భీకర యుద్ధం జరుగుతోంది. ప్రస్తుతం గాజా సరిహద్దుల్లో పరిస్థితి ఎలా ఉందో తెలుసుకునేందుకు ఏబీపీ న్యూస్ సాహసోపేతంగా యుద్ధభూమిపై అడుగుపెట్టింది. గాజా సరిహద్దుల్లో ప్రస్తుత పరిస్థితిని మనకు అందిస్తున్నారు ఆశీష్.
आ, मैं इस समय एश्केलॉन शहर में हूँ जो कि मिलिट्री जोन डिक्लेयर कर दिया गया है और इनफैक्ट मेरे कैमरामैन मान हम आपको दिखाएंगे कुछ मिनटों पहले ही लगभग आप मान के चलिए तीन बजकर पचपन मिनट के आसपास में भारतीय समय के मुताबिक यहाँ पर एक मैसिव रॉकेट अटैक हुआ और आ, और एक रॉकेट इनफैक्ट ठीक मेरे दाईं तरफ जाकर गिरा है। हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। एग्जैक्टली वो देखिए, वो जो आपको आग का धुआं बड़ा काला दिखाई दे रहा है, वहाँ पर रॉकेट एक गिर गया है। हमने लगभग सात से आठ रॉकेट देखे और अब उसमें से अधिकतर को नष्ट कर लिया गया है, लेकिन एक रॉकेट एश्केलॉन के शहर के बाहरी तरफ गिर गया है और वहां पर आग लग गई है। लगभग यही समय था कल जब मेरे से 20 मिनट 20 मीटर, I beg pardon, 20 metre दूर एक रॉकेट आकर गिरा था। और लेकिन अब पूरी तरह से जाहिर सी बात है कि hamas ने जो चेतावनी दी थी कि शुक्रवार को वो बहुत ज़्यादा अटैक्स करेंगे, उसकी शुरुआत हो गई है। आज सुबह से लेके दोपहर तक सिचुएशन काफ़ी कंट्रोल लग रही थी क्योंकि इजरायली फोर्सेस अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग एक्टिविटीज़ कर रही थी। जो अभी हमने रिपोर्ट दिखाई दर्शकों को, आर्टिलरी गन्स से गोले दागे जा रहे थे, एक दो नहीं पूरी की पूरी बैटरी लगाई गई थी आर्टिलरी गन की। और इसके अलावा जो टैंक्स मूव किए सैकड़ों की तादाद में, वो सीधे सीधे कोई संकेत नहीं बल्कि संदेश दे रहे थे hamas को। अब देखना होगा दो चीज़ें, पहला कि hamas किस तरह से इन सारी एक्टिविटीज़ को रिस्पॉन्ड करता है, दूसरा जो काउंटडाउन शुरू हो चुका है कि अब गाजा पट्टी की तरफ कूच किया जाएगा इजराइल द्वारा, वो कब होता है, क्या वो आज होगा, क्या वो कल होगा, क्या वो परसों होगा या फिर अगले हफ्ते। ये दो चीज़ें सबसे ज़्यादा यहाँ पर इस पूरे एरिया में बहुत ज़्यादा टेंशन पैदा कर रही हैं। यहाँ पर पूरी तरह से तैयारी बहुत ज़्यादा, इनफैक्ट अभी सात आठ मिनट पहले एक और बड़ा मिसाइल अटैक हुआ और हमें यहाँ पे इसे तुरंत ही डक करना पड़ा। और ये जाहिर सी इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि न केवल इजराइल की तरफ से तैयारी की जा रही है बल्कि hamas भी इसे बहुत ईजीली ले नहीं रहा है। और जितने भी संदेश दिए जा रहे हैं तस्वीरों के ज़रिए कि सैकड़ों टैंक्स हैं, आर्टिलरी गन्स हैं, फाइटर जेट्स हैं, ड्रोन्स हैं, हेलीकॉप्टर्स का, अटैक हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन hamas की तरफ से भी बहुत ज़्यादा रॉकेट्स के सीक्वेंस फायर किए जा रहे हैं। घंटे भर के अंदर में हमें दो रॉकेट अटैक्स यहाँ पर दिखाई दिए। एक तो अभी कुछ ही आठ दस मिनट पहले ही हुआ है जिसकी रिपोर्ट हमने भेजी है, हम वो भी दर्शकों को दिखाएंगे। लेकिन काउंटडाउन शुरू हो गया है अखिलेश, अब ये कब होगा ये काफ़ी कुछ निर्भर करेगा क्योंकि जो हॉस्टेज सिचुएशन है उसको लेकर एक दुविधा बनी हुई है। अगर एक फुल ऑफेंसिव लॉन्च कर दिया जाएगा इसराइल की तरफ से तो फिर हॉस्टेजेस का बचने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे और जो नंबर्स भी हैं वो काफ़ी ज़्यादा है, इसीलिए एक बीच का जो फेज़ है शायद वो आधा दिन हो, शायद वो दो दिन हो। जी ओके, एक और रॉकेट अटैक हुआ है। मेरे कैमरामैन मान आपको दिखाएंगे और साथ ही साथ हमें खुद शेल्टर की तरफ भी मूव करना पड़ेगा। मान run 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 run. और ये देखिए मिसाइल देखिए, ठीक एक मिसाइल हमारे ठीक ऊपर, सायरन भी बज रहा है और मिसाइल को न्यूट्रलाइज कर लिया गया है। हमें यहां पर कोई बंकर नहीं है, इसलिए यहीं पर तुरंत ही झुकना पड़ेगा। वो देखिए दूसरा मिसाइल का बराज आ रहा है, एक के बाद एक, तीन चार पांच मिसाइल्स सारी की सारी न्यूट्रलाइज की जा रही है। मान मान डक करो, डक करो, क्योंकि यहाँ कोई बंकर नहीं है, इसलिए हमें यहाँ पर नीचे ही झुकना पड़ेगा। कोशिश करना मान दिखाने के लिए, दर्शकों को दिखना चाहिए कि किस तरह से लगातार मिसाइल अटैक यहाँ पर हो रहे हैं। और ये देखिए आप धमाकों की आवाज सुनिए, मैसिव मिसाइल अटैक एक बार फिर से। इसीलिए कोशिश हम करते हैं हमेशा कि अधिकतर समय किसी बंकर के पास में रहे, लेकिन अभी जो सायरन बजा तो उस समय हम मूव कर रहे थे। ओके, सायरन ऑफ हो गया है, लेकिन फिर भी अभी भी मान आपको दिखाएंगे कि ये देखिए जो मिसाइल का धुआं, ट्रेल जिसे कहते हैं, कैसे हवा में नष्ट कर दी गई। हमें पांच छह धमाके सुनाई दिए थे और आखिरकार सभी मिसाइलों को एक बार फिर से न्यूट्रलाइज कर लिया गया। पहली बार ऐसे हम सिचुएशन में फंसे जहां पर किसी बंकर के पास में नहीं थे, क्योंकि हम एक मूविंग रिपोर्ट फाइल कर रहे थे मूव करते हुए, और इसलिए जो नज़दीकी बंकर जो कि यहाँ पर एक्चुअली में हर कुछ सौ मीटर पर होता है, हमें पता नहीं एग्जैक्टली यहाँ पर कहाँ था, और उसी समय पर ये मिसाइल का बराज आया। देखिए आयरन डोम सिस्टम एक्टिवेट हुआ और ठीक हमारे सर के ऊपर मिसाइल बराज न्यूट्रलाइज कर दिया गया। हमास ने कहा था कि शुक्रवार को बड़ी तादाद में अटैक करेगा और एग्जैक्टली वही हुआ, जब इनफैक्ट लगभग 35-40 मिनट के अंदर ये दूसरा मिसाइल अटैक है। बाल बाल हम बचे हैं, क्योंकि कल तो एक मिसाइल मेरे और कैमरामैन मान के ठीक 20 मीटर दूर आकर गिरा था और आज फिर 35-40 मिनट के गैप में ये दूसरा रॉकेट अटैक ठीक हमारे ऊपर। लकीली एक बार फिर आयरन डोम काम किया और सारी मिसाइलों को आसमान में ही न्यूट्रलाइज कर दिया। कैमरामैन मान के साथ मैं आशीष सिंह, एबीपी न्यूज़ के लिए गाजा बॉर्डर के पास से।